हरिया के पास लच्छो नाम की एक बहुत ही सुंदर और हृष्ट-पुष्ट गाय थी। हरिया अपनी गाय की बहुत देखभाल करता था। हरिया की पत्नी यशोदा भी लच्छो का बहुत ध्यान रखती थी। हरिया रोजाना माँ दुर्गा के मंदिर जाता तो लच्छो भी हरिया के साथ ही जाती थी। जब तक हरिया मंदिर में पूजा करता तब तक उसकी गाय लच्छो मंदिर के आसपास बने खेतों में हरी घास खाती और मंदिर की सीढ़ियों के पास आकर खड़ी हो जाती और खूब जोर जोर से आवाज करती, मानो वो भी मंदिर में आए भक्तों के साथ माँ दुर्गा के नाम का जयकारा लगा रही हो।
हरिया, तुमने अपनी गाय को बहुत ही अच्छी आदत सिखाई है। लच्छो भी तुम्हारे साथ साथ माँ दुर्गा के नाम का जाप करती है। हरी हरी घास खाकर कितनी खुश हो रही है। वैसे इसे संपूर्ण आहार देते रहा करो, क्योंकि एक गर्भवती गाय को पौष्टिक आहार की बहुत आवश्यकता होती है। जी पंडित जी, अपनी तरफ से तो मैं इसका पूरा ख्याल रखता हूँ। बाकी माँ दुर्गा की कृपा से बस बछड़ा बिना परेशानी के ठीक से हो जाए, अब यही कामना करता हूँ। चिंता मत करो हरिया, माँ दुर्गा की कृपा से सब कुछ ठीक होगा। जय माता दी। जय माता की पंडित जी।
हरिया की गाय जब से गर्भवती हुई थी तब से हरिया उसका पूरा ख्याल रखता था। उसे आसपास घुमाना फिराना, अच्छा पौष्टिक आहार देना, समय समय पर उसे पशु चिकित्सक को दिखाना, वो सब काम अच्छे से कर रहा था। एक दिन हरिया लच्छो को लेकर घर लौट रहा था। रास्ते में उसे दो अनजान आदमी मिले। उनमें से एक ने हरिया से कहा,
राम राम भाई, अब बता सकते हो यहाँ पशु बाजार कहाँ है? हमें अपने लिए एक गाय खरीदनी है। अब गांव के किनारे एक सड़क जा रही है, वहीं पर पशु बाजार लगता है। तुम किसी से भी पूछोगे तो वो रास्ता बता देगा। अच्छा, तो तुम भी गाय खरीद कर आ रहे हो। ये गाय गर्भवती दिखाई देती है, बड़ी हृष्ट पुष्ट गाय है। कितने की खरीदी? नहीं नहीं, मैंने इसे खरीदा नहीं है, ये बचपन से ही मेरे साथ रहती है। अच्छा, मैं चलता हूँ। मैं बेचोगे अपनी गाय? अच्छे दाम देंगे।
अनजान लोगों की बात सुनकर हरिया गुस्से में आ जाता है।
अरे तुम तो पीछे ही पड़ गए हो। मैंने पशु बाजार का रास्ता बता दिया ना, फिर क्यों फालतू की बातें कर रहे हो? जाओ भाई, अपने रास्ते जाओ। सोच लो, ऐसा मौका फिर हाथ नहीं आएगा। रातों रात अमीर बन जाओगे। हम बहुत अच्छे दामों में तुम्हारी गाय शहर में बिकवा देंगे।
हरिया के साथ लच्छो भी थी, इसलिए वो उन दोनों आदमियों से उलझना नहीं चाहता था, इसलिए वो चुपचाप घर चला गया। अगले दिन हरिया लच्छो को लेकर दुर्गा मंदिर पहुंचा और पूजा करने लगा। हरिया ने रोजाना की तरह लच्छो को मंदिर के सामने खेतों में घास चरने के लिए छोड़ दिया। लच्छो घास खाकर थोड़ी देर में ही वापस लौट आती थी।
पर बहुत देर तक वो वापस नहीं लौटी तो हरिया घबरा गया।
पंडित जी, आपने लच्छो को कहीं देखा? वो रोज़ाना मंदिर की सीढ़ियों के पास आकर खड़ी हो जाती है। मैंने आसपास के खेतों में ढूंढ लिया, वो कहीं भी दिखाई नहीं दे रही। अब नहीं हरिया, मैंने तो तुम्हारी गाय को नहीं देखा। मैं तो हवन के लिए किसी के घर गया हुआ था, अभी लौटा हूँ।
हरिया की आँखों में आँसू आ जाते हैं और वो माँ दुर्गा के सामने रोने लगता है। यशोदा को भी ये बात पता चलती है तो वो भी दौड़ी दौड़ी मंदिर आती है। दोनों मिलकर पूरे गाँव में अपनी गाय को ढूंढते हैं, पर लच्छों का कुछ पता नहीं चलता। सुनो जी, घर चलो, रात होने को आई है, हम कल चलकर पुलिस में खबर कर देंगे।
यशोदा, हमारी लच्छो न जाने किस हाल में होगी।
हरिया ने पूरी कोशिश कर ली, पुलिस में रिपोर्ट भी लिखवा दी, पर पुलिस भी लच्छों को ढूंढ नहीं पा रही थी। लच्छों को चोरी हुए तीन दिन बीत चुके थे। यशोदा ने देखा हरिया घर पर नहीं है। वो घबरा गई और दौड़ी हुई माँ के मंदिर में गई। उसने देखा हरिया माँ दुर्गा की मूर्ति के सामने सिर पटक पटक कर रो रहा है।
हे माँ, मेरी लच्छो को वापस भेज दो, पता नहीं उसे कौन ले गया। मेरी प्रार्थना सुनो माँ, मैंने अपनी लच्छो को अपनी बच्ची की तरह पाला है। अगर उसके साथ कुछ गलत हो गया तो मैं जी नहीं पाऊँगा। माँ, मेरी प्रार्थना सुनो माँ।
सुनो जी, अपने आप को संभालो ना, पुलिस चोरों की तलाश कर रही है। आपको देवी मैया पर विश्वास है ना?
हाँ यशोदा, देवी माँ का ही तो सहारा है, उन्हीं पर मुझे विश्वास है। वो मेरी लच्छों को, वो मेरी लच्छों को कुछ नहीं होने देंगी, वो उसकी रक्षा करेंगी।
माँ दुर्गा ने देखा कि उनका भक्त अपनी गाय से कितना प्रेम करता है। एक जानवर के प्रति इतना प्रेम और दयालुता देखकर करुणामयी माँ दुर्गा ने अपनी शक्ति दिखाई और वो लच्छों के सामने प्रकट हुई। माँ दुर्गा ने अपना हाथ उठाया और लच्छों को अद्भुत शक्ति प्रदान की और अंतर्ध्यान हो गई। लच्छो जंजीरों से बंधी हुई थी। माँ दुर्गा से प्राप्त शक्ति के कारण लच्छो ने जंजीरों को तोड़ दिया। लच्छो को उन्हीं दो अनजान आदमियों ने चोरी किया था जो हरिया से उसे बेचने के लिए कह रहे थे। लच्छो की जंजीरें खुली देख वे दोनों आदमी उसे पकड़ने लगे। तभी लच्छो उन दोनों आदमियों को मारने लगी। वे दोनों उससे बचने की कोशिश में भागने लगे। लच्छो उनके पीछे दौड़ पड़ी।
अरे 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 अरे, कोई बचाओ कोई बचाओ भाई। अरे अरे, ये गाय हमें मार देगी। अरे अरे, इस रास्ते पर कहाँ भाग रहा है? यहाँ तो पुलिस चौकी है। अरे अरे अरे, कोई बात नहीं, पुलिस के हवाले होकर कुछ समय जेल में बिता लेंगे भैया, पर कम से कम इस गाय के हाथों मरने से तो बच जाएँगे। अरे अरे चल चल चल, पुलिस चौकी में जल्दी चल, वो गाय हमारे पीछे आ रही है, चल चल।
दोनों आदमी घबराए हुए पुलिस चौकी में घुस जाते हैं।
इंस्पेक्टर साहब, हमें बचा लो, वो गाय हमें मार देगी। अरे कौन सी गाय? मुझे पूरी बात बताओ।
दोनों आदमी डरकर इंस्पेक्टर को सच्चाई उगल देते हैं। गाय पुलिस चौकी के बाहर ही खड़ी थी।
अरे हवलदार, हरिया की भी गाय चोरी हुई थी ना? अरे वो गाय कहाँ चली गई? अरे जल्दी से उसका पीछा करो।
पुलिस लच्छो के पीछे पीछे जाती है। लच्छो तो मंदिर का रास्ता जानती थी। वो दुर्गा मंदिर की सीढ़ियों के सामने जाकर आवाज़ लगाने लगती है। हरिया उसकी आवाज़ सुनता है तो खुशी से फूला नहीं समाता।
यशोदा, ये तो हमारी लच्छों की आवाज़ है। हे देवी मैया, आपने मेरी लच्छों को वापस बुला लिया। आपकी जय हो माँ। हरिया, तुम्हारी गाय बहुत समझदार है। ये खुद ही तुम्हारे पास लौट आई। चोरों ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है।
हरिया को सारी घटना का पता चलता है तो उसे पूरा यकीन हो जाता है कि ये सारा चमत्कार माँ दुर्गा ने ही किया है। हरिया और यशोदा लच्छो को खूब प्यार करते हैं। लच्छो भी अपने घर लौट आई थी, इसलिए वो खुशी से आवाज़ें निकाल रही थी। मानो वो भी माँ दुर्गा को धन्यवाद कह रही हो। राजेश नाम का एक ऑटो वाला ऑटो चलाया करता था। उसकी बीवी शीतल और सात साल का बेटा राजू था। वो अपने परिवार के साथ हँसी खुशी ज़िंदगी बसर कर रहे थे।
अजी सुनती हो?
हाँ आ रही हूँ अभी।
देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आया हूँ।
हाँ बोलिए, क्या हुआ? और इस पैकेट में क्या है?
खुद ही देख लो, ये लो खोलो।
इसमें तो साड़ी है जी।
हाँ पता है मुझे।
ये साड़ी किसके लिए है?
अरे मेरी प्यारी बीवी, ये तुम्हें दी है तो तुम्हारी हुई ना।
<laughs> ये तो बहुत प्यारी है, पर इसकी क्या ज़रूरत थी? इतना तो हम पैसा बचा भी नहीं पाते। और ये फालतू के खर्चे क्यों किए आपने?
अरे पगली, मैं वैसे भी तुझे कहाँ कुछ दे पाता हूँ। एक साड़ी ही तो है। तू कभी कुछ नहीं मांगती मुझसे। आज थोड़ा धंधे में मुनाफा हुआ तो सोचा आज तेरे लिए एक साड़ी ले चलता हूँ। बहुत दिन से तुझे कुछ दिया ही नहीं।
मैं जानती हूँ हालातों को, तभी तो आपसे कुछ नहीं मांगती।
चल अब ये बेकार की बातें बंद कर और इसे पहन कर दिखाओ। देखूँ तो इसमें मेरी बीवी कितनी सुंदर दिखती है।
शीतल साड़ी पहनने अंदर चली जाती है और थोड़ी देर में साड़ी पहनकर बाहर आती है।
आहा, देखा, साड़ी कितनी सुंदर लग रही है तुझ पर। ये रंग तुझ पर बहुत खिल रहा है।
इसी तरह हँसी खुशी से दिन बीत रहे थे। अचानक से राजेश की पत्नी शीतल बीमार हो जाती है और डॉक्टर की फ़ीस और दवाइयाँ देते देते राजेश को अपना ऑटो बेचना पड़ जाता है।
अब तो मेरे पास पैसे भी खत्म हो गए और शीतल की तबीयत में कोई सुधार भी नहीं हो रहा। अब पैसे कहाँ से आएँगे? शीतल को इस हालत में नहीं देखा जाता। ऐसा करता हूँ, अपना ऑटो बेच देता हूँ।
राजेश ये सोचकर अपनी ऑटो लेकर एक दुकान पर पहुँचता है।
भाई, मुझे ये ऑटो बेचना है। क्यों भाई, इस ऑटो में कोई खराबी है? ऑटो में कोई परेशानी नहीं है। मुझे पैसों की सख्त ज़रूरत है। मेरी बीवी बहुत बीमार है और मुझे पैसों की ज़रूरत है, इसलिए मुझे ऑटो बेचना पड़ रहा है। अरे भाई, अगर ऑटो बेच दोगे तो घर का खर्चा कैसे चलाओगे, हैं? हाँ पर बीवी की तबीयत भी तो देखनी है। उसकी दवाइयों के लिए मेरे पास पैसे नहीं हैं और मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि अब क्या करूँ। अरे भाई, एक काम कर सकते हैं आप, ऑटो बेचकर एक रिक्शा ले लो, जिससे कुछ पैसे भी मिल जाएँगे और तुम घर चलाने के लिए रिक्शा भी ले लोगे, क्या समझे? बात तो तुम सही कह रहे हो भाई।
राजेश बात मान जाता है। राजेश ऑटो बेचकर एक रिक्शा ले लेता है और दिन रात उस पर मेहनत करता है। वहाँ राजेश की पत्नी की तबीयत अचानक खराब हो जाती है और वो उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है।
डॉक्टर साहब, मेरी पत्नी को एक बार देख लीजिए, उसकी तबीयत बहुत खराब है। ठीक है, इसे मेरे कैबिन में लेकर आओ।
राजेश शीतल को डॉक्टर के केबिन में लेकर जाता है।
इनकी तबीयत बहुत खराब है, आप ये इंजेक्शन जल्दी से लेकर आइए, वरना मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा।
राजेश के पास पैसे नहीं थे। थोड़े से पैसे लेकर राजेश दवाई की दुकान पर जाता है और इंजेक्शन लेने के लिए पैसे देता है।
इनमें दस रुपए कम है। भाई, मुझे इंजेक्शन दे दो, मेरी बीवी की तबीयत बहुत खराब है। पहले दस रुपए लेकर आओ। प्लीज मुझे ये इंजेक्शन दे दो, नहीं तो मेरी बीवी मर जाएगी। भाई, मेरे पास यही पैसे हैं और मुझे इंजेक्शन की बहुत जरूरत है।
राजेश उसी दुकान के सामने रोने लग जाता है। उस दुकान वाले से रोते रोते अपनी बीवी के लिए इंजेक्शन मांग रहा होता है, लेकिन वो दुकान वाला बहुत लालची था। वो राजेश को वहां से भगा देता है।
अरे कुछ भी करो, मुझे दस रुपए दो तभी इंजेक्शन मिलेगा, वरना निकलो यहां से।
राजेश बिना इंजेक्शन के ही वापस आ जाता है और उसकी बीवी का देहांत हो जाता है। राजेश अपने बेटे के साथ रहने लगता है। उधर दुकानदार जिसका नाम विपिन था, जहां राजेश के पास पैसे ना होने पर उसने राजेश को धक्का देकर भगा दिया था। वो एक बहुत ही लालची दुकानदार था। वो दवाइयों से बहुत पैसा कमाता था, इसीलिए उसने अपनी बहुत जायदाद कर ली थी।
आजकल धंधे में बहुत कमाई हो रही है, हर माल में मुनाफा हो रहा है। अब एक काम करता हूं कि एक प्लॉट और ले लेता हूं। हाँ।
विपिन घर पहुंचता है और प्लॉट लेने की सोचता है।
पापा पापा।
तभी विपिन को अपने बेटे की आवाज सुनाई देती है और भागकर जाता है तो देखता है कि उसका बेटा जमीन पर बेहोश पड़ा है। वो अपने बेटे को लेकर अस्पताल पहुंचता है।
अब डॉक्टर साहब देखो, अब मेरे बेटे को क्या हो गया है? ये बेहोश कैसे हो गया? पता नहीं, जब मैं इसके पास गया तो ये बेहोश पड़ा हुआ था। मुझे इसका चेकअप करना होगा।
डॉक्टर उसका चेकअप करता है तो वो विपिन को बताता है।
अब क्या हुआ डॉक्टर, मेरा बेटा ठीक तो है? नहीं। अब क्या हुआ डॉक्टर? आप जरा तसल्ली रखें। अब क्या बात है डॉक्टर साहब, ऐसा आप क्यों कह रहे हैं? मुझे बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि आपके बेटे को कैंसर है।
विपिन के पैरों तले जमीन खिसक जाती है और
अब संभालिए अपने आप को। ये ये क्या कह रहे हो डॉक्टर साहब, ऐसा कैसे हो गया? ये सच है विपिन जी। अब क्या कर सकते हैं? मेरा बेटा ठीक तो हो जाएगा ना? हाँ, उसके लिए कुछ महंगी दवाइयां जरूरी हैं और कुछ टाइम इलाज करना पड़ेगा और आपको थोड़ा सब्र रखना पड़ेगा।
विपिन अपने बेटे का इलाज करवाना शुरू कर देता है। इस इलाज में बहुत पैसा लगाता है, पर उसका बेटा ठीक नहीं होता। एक दिन उसके बेटे की तबीयत ज्यादा खराब हो जाती है तो डॉक्टर उसे दवाई लेने के लिए भेजते हैं।
जैसे ही दवाइयों की दुकान पर जाता है, दवाई माँगता है।
अब भाई मुझे ये दवाई जल्दी से दे दो। ये दवाई तो बहुत महँगी है, क्या तुम्हारे पास इतने पैसे हैं?
विपिन अपनी सारी ज़मीन जायदाद गंवा चुका था उसके इलाज में। अब उसके पास कुछ भी नहीं था, सिर्फ़ चंद रुपयों के अलावा। वो अपने सारे पैसे उसको दिखाता है और कहता है कि
मेरे पास ज़्यादा नहीं है, बस यही रुपए हैं। इतने में दवाई नहीं आएगी, सौ रुपए और चाहिए। पर भाई मेरे पास इतने ही पैसे हैं। तो दवाई नहीं मिलेगी, जाओ और पैसे लेकर आओ, जाओ। अब मेरा बेटा बहुत बीमार है, मैं आपके सौ रुपए जल्दी ही चुका दूँगा। चलो हटो, निकलो यहाँ से, पहले सौ रुपए लेकर आओ, तुम्हारे जैसे रोज आते हैं। चलो भागो यहाँ से, गरीब कहीं के।
विपिन को पता था कि ये दवाई बहुत सस्ती है और दुकानदार इसे बहुत महँगी बेच रहा है। विपिन उस दुकान वाले से रो रो कर दवाई मांगने लगता है और तभी उसको वो दिन याद आता है जब उसने भी किसी जरूरतमंद को सिर्फ़ दस रुपए के लिए दवाई नहीं दी थी। वो अपनी गलती मानता है और समझ जाता है कि करनी का फल तो भुगतना ही पड़ता है और विपिन बहुत रोता है। तभी दुकान वाला विपिन की हालत देख उसके पास आता है और उसको दवाई दे देता है। विपिन को दवाई के कारण अब बहुत देर हो चुकी होती है। अब कुछ देर में अस्पताल नहीं पहुँचा तो उसके बेटे का बचना मुश्किल था। विपिन भागते हुए जाने लगता है, लेकिन उसे पता था कि वो ऐसे नहीं पहुँच पाएगा। इसलिए कई लोगों से अस्पताल छोड़ने को कहता है, लेकिन उसके पास पैसे ना होने पर कोई भी उसको अपनी गाड़ी में नहीं बिठाता।
अगर मैं जल्दी ही अस्पताल नहीं पहुँचा तो मेरा बेटा।
जब वो जा रहा होता है तो उसे ठोकर लगती है और वो गिरने लगता है। तभी एक रिक्शे वाला उसे आकर थाम लेता है। वो वही रिक्शे वाला होता है जिसको दवाई देने के लिए विपिन ने मना कर दिया था, लेकिन फिर भी वो अपने रिक्शे में विपिन को बिठा लेता है और पूछता है।
भाई तुम्हें कहाँ छोड़ दूँ? मेरा बेटा अस्पताल में है, मुझे वहाँ जल्दी पहुँचना है, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं हैं। कोई बात नहीं, आप परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। मैं आपको वहाँ बिना पैसों के छोड़ दूँगा।
विपिन बैठे बैठे बस अपने किए पर पछता रहा होता है। उसका लालच उसके सामने आ रहा था। वो अपने किए पर बहुत पछता रहा था, पर समय निकल चुका था।
मैंने दूसरों का बहुत दिल दुखाया है और शायद इसीलिए आज मेरी ये हालत है। इसी वजह से मुझे आज ये दिन देखना पड़ रहा है। मैंने न जाने कितनों को दवाई नहीं दी कुछ पैसों के लिए, और आज मैं भी वहीं खड़ा हूँ। आज मेरे पास भी पैसे नहीं है और दवाई की ज़रूरत है। सबको ऐसा ही महसूस होता होगा जैसा कि मैं लाचार महसूस कर रहा था।
विपिन हॉस्पिटल पहुँचता है और वहाँ जाकर दवाई डॉक्टर को दे देता है। वहाँ उसके बेटे की तबीयत और खराब हो रही होती है। ये सब उससे देखा नहीं जाता और उसकी आँखों से आंसुओं की धारा निकल पड़ती है। तभी उसको भगवान की मूर्ति दिखाई पड़ती है।
भगवान, मेरे कर्मों की सजा मेरे बच्चे को मत दो। जो सजा देनी है मुझे दे दो, पर मेरे बच्चे को बख्श दो।
और ये कहकर वो फूट फूट कर रोने लगता है। तभी डॉक्टर वहाँ आते हैं और बताते हैं कि उनका बेटा अब ठीक है। विपिन राहत की सांस लेता है और उसके कुछ समय बाद विपिन का बेटा ठीक होकर घर आ जाता है।
Thanks for watching.